jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में बच्चों को स्कूल लाने के लिए आज से चलेगा बैक टू स्कूल अभियान। राज्य में स्कूलों के खुलने के बाद उन बच्चों को स्कूल लाने की भी कवायद शुरू हो रही है जो कोरोना के कारण लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने से स्कूल से बाहर हो गए हैं। राज्य सरकार ने इसे लेकर बैक टू स्कूल अभियान चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, एक माह का यह अभियान मंगलवार से पूरे राज्य के सरकारी स्कूल में शुरू होगा। इस अभियान के माध्यम से प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों की शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित की जाएगी। ऐसा स्कूल से बाहर रह रहे बच्चों को स्कूल से जोड़कर किया जाएगा। अभियान के दौरान विद्यालय से बाहर रहने वाले बच्चों, प्रवासी परिवार के बच्चों, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों, कोरोना से प्रभावित बच्चों आदि को शिक्षा विभाग के डहर ऐप के माध्यम से चिन्हित कर उनका नामांकन पास के स्कूलों में सुनिश्चित कराया जाएगा। साथ ही अभियान के दौरान सभी स्कूलों में आवश्यकता अनुसार रंग रोगन, कक्षाओं की मरम्मत, शौचालय एवं पेयजल की समुचित व्यवस्था आदि से संबंधित कार्य भी किए जाएंगे। कद्दू भात के साथ आज शुरू हुआ चैती छठ महापर्व। आज मंगलवार से नहाए खाए के साथ चैती छठ महापर्व शुरू हो गया है। चैती छठ को लेकर व्रतियों ने सुबह से ही तैयारी कर ली थी। आज सुबह स्नान ध्यान करने के बाद व्रतियों ने बिना खाए कद्दू भात विधि के अनुसार बनाया, जिसका ग्रहण कर अब कल खरना की तैयारी की जा रही है। खरना का समय बुधवार को शाम साढ़े छः बजे के बाद है। बता दें, नवरात्र की पूजा के साथ साथ छठ पूजा के लिए घाट भी बना लिया गया है। शहर के बड़ा तालाब, हटिया तालाब, कांके डैम, रुक्का डैम, चंडरी तालाब, जेल तालाब, चुटिया तालाब में चैती छठ की पूजा के लिए साफ सफाई की जा रही है। पंचायत चुनाव को लेकर अधिसूचना इसी हफ्ते जारी होंगे। Jharkhand में तापमान बढ़ने के साथ साथ सियासी पारा भी चढ़ चुका है। बता दें, झामुमो के अंदर खींचातानी जारी है। विधायक लोबिन हेम्ब्रम और सीता सोरेन ने हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। वहीं कांग्रेस के विधायक व मंत्री दिल्ली में हैं। इसी बीच Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत में कहा है कि राज्य में पंचायत चुनाव को लेकर अधिसूचना इसी हफ्ते जारी हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि झारखंड कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे ने उनसे कहा था कि राज्य में पंचायत चुनाव कराने की जरूरत है। किसानों को धान बिक्री की दूसरी किस्त का भुगतान जल्द। Jharkhand राज्य के एक लाख इकतीस हजार किसानों ने अब तक सरकार को लगभग सत्तर लाख क्विंटल धान बेचा है। इसमें से एक लाख तीन हजार किसानों को पहली किस्त की राशि का भुगतान किया जा चुका है।
इनमें न्यूनतम समर्थन मूल्य उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से पचास प्रतिशत राशि का भुगतान किया गया। अब दूसरी किस्त की राशि के भुगतान की प्रक्रिया शुरू की गई है। इसके तहत किसानों को बोनस का एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल के साथ साथ न्यूनतम समर्थन मूल्य के पचास प्रतिशत शेष राशि का भुगतान किया जा रहा है। अब तक सरकार की ओर से अड़तीस सौ बत्तीस किसानों को धान को क्रय की पूरी राशि का भुगतान किया जा चुका है। सरकार ने धान क्रय के एवज में किसानों को पाँच सौ संतावन पॉइंट नौ दो करोड़ रुपए का भुगतान किया है। Jharkhand हाईकोर्ट ने डीवीसी और सरकार से मांगा जवाब। Jharkhand हाईकोर्ट ने धनबाद पंचायत के विस्थापित से अधिक बाहरी लोगों को नियुक्ति करने के मामले में डीवीसी और सरकार को जवाब दायर करने का निर्देश दिया है। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने सोमवार को सुनवाई की। मामले की सीबीआई जांच को लेकर दायर पीआईएल पर सुनवाई की गई। अगली सुनवाई के लिए खंडपीठ ने छह मई की तिथि निर्धारित की है। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता विजय शंकर प्रसाद ने पक्ष रखते हुए खंडपीठ को बताया कि पंचेत डैम परियोजना का निर्माण उन्नीस सौ पचपन से छप्पन से चल रहा है। डीवीसी द्वारा विस्थापितों के नाम पर लगभग पंचानवे सौ लोगों को नियुक्ति की गई। इसमें सिर्फ पाँच सौ विस्थापितों को ही नियुक्ति दी गई है। सीता सोरेन की तरफ से बेटी जयश्री ने संभाला मोर्चा। झामुमो में सीता सोरेन व लोबिन हेम्ब्रम को लेकर चल रही खींचातान के बीच सीता सोरेन की बेटी जयश्री खुलकर सामने आ गई है। उन्होंने 6 अप्रैल को पुराने विधानसभा सभागार में दुर्गा सोरेन सेना का राज्य स्तरीय सम्मेलन बुलाया है। दुर्गा सोरेन सेना की केंद्रीय अध्यक्ष जयश्री सोरेन ने बताया कि यह संगठन का पहला राज्य स्तरीय सम्मेलन है। इसमें केंद्रीय पदाधिकारियों और जिला अध्यक्षों के नाम की घोषणा की जाएगी। साथ ही भावी कार्यक्रमों की रूपरेखा, संगठन विस्तार व आंदोलनात्मक कार्यक्रम पर चर्चा की जाएगी। उन्होंने कहा कि जल, जंगल और जमीन की लड़ाई तथा आदिवासी मूलवासी के हितों की रक्षा को लेकर चले लंबे संघर्ष में दिसोम गुरु शिबू सोरेन के सबसे बड़े पुत्र होने के नाते स्वर्गीय दुर्गा सोरेन ने अपना स्वार्थ न्यौछावर कर दिया था। उनके अधूरे सपने को पूरा करने और हर घर के अंधियारे को दूर कर उजियारा फैलाने के लिए अब फिर नया उलगुलान होगा। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के 25 नेता दिल्ली तलब। Jharkhand में मौसम के साथ साथ सियासी पारा भी चढ़ा हुआ है। झामुमो के अंदर हलचल है। विधायक लोबिन हेम्ब्रम और सीता सोरेन ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला है। उधर कांग्रेस के विधायकों को लेकर भी राजनीतिक गलियारे में खबरें तैयार हो रही है। मंत्री बन्ना गुप्ता की पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के साथ मुलाकात के मायने निकाले जा रहे हैं। बता दें, प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे पिछले दिनों Jharkhand दौरे पर आए थे। उन्होंने मंत्रियों और विधायकों से अलग अलग बातचीत की थी। पार्टी के पुराने नेताओं से भी चर्चा की थी। मंगलवार को प्रदेश कांग्रेस के 25 नेताओं को दिल्ली बुलाया गया है। बैठक में सरकार में शामिल कांग्रेस के मंत्री, वरिष्ठ विधायक, प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और सहयोगी संगठन के पूर्व अध्यक्ष शामिल होंगे। इसमें वर्तमान राजनीतिक हालात पर चर्चा होगी। मंत्रियों के कामकाज को लेकर भी चर्चा की जाएगी।
सिमडेगा में झाड़ फूंक करने वाले ओझा की टांगी से काटकर हत्या। Jharkhand के सिमडेगा जिले के बोलबा प्रखंड की बेहरीन बासा पंचायत के गोईफोंगा ग्राम निवासी मोहन प्रधान 45 वर्षीय की रात्रि में धारदार हथियार टांगी से हत्या कर दी गई। परिवार वालों की निशानदेही पर लक्षिंदर प्रधान को गिरफ्तार कर पुलिस जांच में जुटी हुई है। बताया जा रहा है कि मृतक मोहन प्रधान झाड़ फूक का भी कार्यकर्ता था। दो दिन पहले रिश्तेदारों से उनकी कहा सुनी हुई थी। आशंका जाहिर की जा रही है कि पारिवारिक विवाद में ही हत्या की गई है। Jharkhand बंद को लेकर पुलिस अलर्ट, चला रही सर्च ऑपरेशन। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी द्वारा बुलाए गए बंद का Jharkhand के गिरिडीह जिले में मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। गिरिडीह बस स्टैंड से खुलने वाली लंबी दूरी की बसें अपने समय से खुल रही है। हालांकि बंद के मद्देनजर गिरिडीह पुलिस एवं सीआरपीएफ के जवानों के द्वारा Jharkhand बिहार के सीमावर्ती इलाकों में सर्च अभियान भी चलाया जा रहा है। वहीं नक्सली प्रभावित पारसनाथ पहाड़ी की तराई वाले इलाकों में पुलिस की विशेष नज़र है और इस इलाके में भी पुलिस का नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान जारी है। आपको बता दें कि भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी सदस्य चंदन दा की गिरफ्तारी के विरोध में Jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल व असम में आज नक्सली बंद की घोषणा की गई है। मंत्री चंपई सोरेन को टीएमएच से मिली छुट्टी। Jharkhand के परिवहन एवं आदिवासी कल्याण मंत्री चंपई सोरेन की तबीयत में सुधार के बाद मंगलवार की सुबह उन्हें टीएमएच जमशेदपुर से छुट्टी दे दी गई है। डॉक्टरों ने उन्हें घर पर दो से तीन दिन आराम करने की सलाह दी है। डिहाइड्रेशन और लू लगने के कारण उन्हें कमजोरी महसूस हो रही थी। पिछले 24 घंटे में चार बोतल सलाइन ग्लूकोज वाटर चढ़ा। आपको बता दें कि तबीयत खराब होने पर उन्हें टीएमएच में भर्ती कराया गया था। Jharkhand में इस साल बारिश की भविष्यवाणी। सरहुल पर पाहनों ने सरना स्थल पर पिछली रात रखे गए घड़ों के पानी का स्तर देखकर बारिश का पूर्वानुमान लगाया है। हातमा मौजा में जगलाल पाहन ने कहा है कि इस साल बारिश सामान्य है। उत्तर दिशा की ओर से बारिश ज़्यादा होने की संभावना है। पूजा के क्रम में उन्होंने सबके स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना की, साथ ही प्रकृति के प्रति अपनी गलतियों के लिए क्षमा भी मांगी। मुख्य पूजा के दौरान सृष्टिकर्ता सिकबोगा के लिए सफ़ेद, हाथू बोगा के लिए लाल, इकिर बोगा के लिए माला मुर्गा व हड़म बुढ़ी के लिए रंगली मुर्गी की बलि दी गई। वहीं भूत प्रेत को शांत करने के लिए काली मुर्गी की भी बलि दी गई है। Ranchi की केक आर्टिस्ट ने सरहुल की थीम पर बनाया केक। Ranchi की केक आर्टिस्ट स्नेहा ने सरहुल की थीम पर केक तैयार किया है। इसमें सरहुल उत्सव को दर्शाया गया है। स्नेहा के अनुसार बेस केक क्रीम रंग का है, जिसमें लाल बॉर्डर है, जो इस त्यौहार में महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली साड़ी को दर्शाता है। फिर हमारे पास Jharkhand के नक्शे के साथ एक ग्लोब है, जो हमारे राज्य के समृद्ध फ्लोरा एना फौना को दर्शाता है। शीर्ष भाग में हम लोग हमारे पारंपरिक नृत्य के साथ सरहुल त्यौहार मनाते हैं। इसके ऊपर एक पलाश का पेड़ भी है। बाद में बोड़िया गांव के बच्चों के केक बांटा गया। बता दें, स्नेहा नारायण माकन बाकन नाम की एक होम बेकर की मालकिन हैं। रांची के बेडों में पानी की किल्लत। तापमान में बढ़ोतरी होने के साथ ही रांची के बेड़ो प्रखंड के ग्रामीण क्षेत्र में पेयजल संकट परेशानी का सबब बन गया है। चिलचिलाती धूप में ग्रामीण हलक तर करने की जद्दोजहद कर रहे हैं। आलम यह है कि अब पानी ढोने का जिम्मा नौनिहालों पर भी है। छोटे छोटे बच्चे गांवों तथा सड़कों पर पानी ढोते साफ दिखे जा रहे हैं। बता दें, प्रखंड के पुरियो नारी तुको सेरो गांव में ग्रामीण बूंद बूंद की पानी को तरस रहे हैं। हजारीबाग के नेताओं को नहीं भा रहा रामनवमी जुलूस गाइडलाइन। देश भर में प्रसिद्ध हजारीबाग की महारामनवमी जुलूस को लेकर जारी सरकार का फरमान आम लोगों, अखाड़ाधारियों से लेकर विधायकों तक को पसंद नहीं आ रही है। विधायक सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, सब चाहते हैं कि सरकार अपने निर्णय में बदलाव लाए, भव्यता के साथ जुलूस निकले। विरोध के स्वर सदर विधायक मनीष जायसवाल, बरही विधायक उमाशंकर अकेला और पूर्व विधायक बरही मनोज यादव बुलंद कर चुके हैं। सदन से लेकर सीएम तक मनीष जायसवाल और बड़का गांव के विधायक अंबा प्रसाद के साथ साथ बरही विधायक उमाशंकर अकेला अपनी बात पहुंचा चुके हैं। धन्यवाद।